और जो ना चाहे उसे मिटा देता था।
गाइस आज Salaar और Dunki मूवी का है Box office पर 19वां और 20वां दिन और ये मूवी Box office पर अब भी काफी ज्यादा तगड़ी कमाई कर रही है। वैसे तो कुछ दिन के बाद ही मूवीज जो है Box office पर इतना कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाती है, बट ये दोनों ही मूवी ने Box office पर डट के कमाई की है। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के भी मूवीज अपडेट में। और गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Dunki और Salaar मूवी की Box office रिपोर्ट। तो गाइस अगर सबसे पहले बात कर ले Prabhas की मूवी Salaar की, तो ये movie Telugu language action thriller movie है। और गाइस इस मूवी को पब्लिक से काफी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला है। जैसे ही वीकेंड आया इस मूवी के कलेक्शन में काफी बड़ा जंप देखने को मिला था, बट अब वीक डे स्टार्ट हो चुके हैं तो इस मूवी का कलेक्शन भी ड्रॉप होना स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस मूवी बनकर तैयार हुई थी प्रशांत नील के डायरेक्शन में। तो वहीं इस मूवी में Prabhas के साथ पृथ्वीराज, श्रुति हासन और जगपति बाबू नजर आए थे। गाइस मूवी का बजट था 400 करोड़ रुपए, बट ज्यादा बजट होने के बावजूद इस मूवी ने Box office पर ले लिया है ब्लॉकबस्टर का टैग। तो अगर आप बात करें इस मूवी के Box office collection की, तो इस मूवी ने अपने सत्रह दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन किया है चार सौ पैंसठ करोड़ बाईस लाख रुपए का। तो वहीं अपने अट्ठारहवें दिन कमा लिए हैं तीन करोड़ बारह लाख रुपए। और अगर आप बात करें आज यानी कि इसके उन्नीसवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से कम हो चुकी है और ये मूवी आज लगभग दो करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का उन्नीस दिनों का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है चार सौ सत्तर करोड़ चौरासी लाख रुपए। तो भाई इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है पांच सौ इकसठ करोड़ रुपए। और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी अब तक एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का कारोबार कर चुकी है। तो इस मूवी का उन्नीस दिनों का total world wide gross collection आ रहा है सात सौ नौ करोड़ रुपए। और गाइस Salaar मूवी हो गई है Box office पर ब्लॉकबस्टर। और वहीं अगर अब बात कर ले Shahrukh सर की मूवी Dunki की, तो गाइस ये movie Hindi language action comedy movie है। और गाइस इस मूवी को पब्लिक से मिक्स रिव्यूज मिलने के बावजूद ये मूवी अब तक Box office पर टिकी हुई है और साथ ही में काफी ज्यादा डिसेंट कमाई भी कर रही है। तो मूवी बनकर तैयार हुई थी राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में और इस मूवी में Shahrukh सर के साथ तापसी पन्नू, विक्की कौशल और बोमन ईरानी नजर आए थे। गाइस मूवी का बजट था केवल 120 करोड़ रुपए और कम बजट होने की वजह से इस मूवी ने Box office पर केवल तीन दिनों में ही हिट का टैग ले लिया था। और अब ये मूवी Box office पर काफी ज्यादा जबरदस्त कमाई भी कर रही है। तो गाइज इस मूवी ने अपने अठारह दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन किया है दो सौ बाईस करोड़ तीन लाख रुपए का। तो वहीं अपने उन्नीसवें दिन कमाए हैं एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए। और अगर अब बात करें आज यानी कि इसके बीसवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से थोड़ी कम हो चुकी है और ये मूवी आज लगभग एक करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का बीस दिनों का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है दो सौ पच्चीस करोड़ उनतीस लाख रुपए। तो वही इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है दो सौ अड़सठ करोड़ चौपन लाख रुपए। और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी अब तक एक सौ करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर चुकी है। तो इस मूवी का 20 दिनों का total world wide gross collection आ रहा है चार सौ छप्पन करोड़ चार लाख रुपए। तो गाइस Dunki मूवी ने Box office पर ले लिया है ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर का टैग और साथ ही में इस मूवी ने ओवरसीज मार्केट में Salaar को भी काफी पीछे छोड़ दिया है। तो गाइज ये थी Dunki और Salaar मूवी की Box office रिपोर्ट। आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और आप लोग को इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी ज्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आपको मिलती रहेगी चैनल पे हर मूवी की Box office रिपोर्ट। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।